सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि icds विभाग की तरफ से एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें कि 28 जिलों के जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं उनके लिए ये पत्र जारी किया गया है, जिसमें कि उनको ऑनलाइन प्रशिक्षण दिए जाएंगे। तो आइए आज के इस वीडियो में हम लोग पूरी जानकारी देख लेते हैं किस प्रकार का यहाँ पे ऑनलाइन प्रशिक्षण किया जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आप लोग डेट देख पा रहे होंगे, 4 जुलाई 2022 को ये पत्र जारी किया गया है। यहाँ पे इस पत्र का जो संचिका संख्या है 3235। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds. यहाँ पे जिनको पत्र जारी किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, और यहाँ पे कुल 28 ऐसे ज़िले हैं जिनको ये पत्र जारी किए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर, वैशाली, दरभंगा, समस्तीपुर, किशनगंज, अररिया, मधुबनी, सुपौल, नालंदा, बेगूसराय, पटना, भोजपुर, खगड़िया, सहरसा, सारण, गोपालगंज, कटिहार, भागलपुर, मधेपुरा, शेखपुरा, सिवान, बक्सर, लखीसराय एवं पूर्णिया। तो इन 28 जिलों की आंगनबाड़ी सेविकाएं इस वीडियो को देख रही हैं, तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं इस लेटर का जो विषय दिया गया है, icds अंतर्गत राज्य में बाढ़ के दौरान की तैयारियां, बाढ़ के पश्चात क्षति का आकलन एवं केंद्र की सेवाओं को यथाशीघ्र संचालन करने के संदर्भ में जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों एवं महिला पर्यवेक्षिकाओं के संवेदीकरण एवं प्रशिक्षण के संबंध में। जैसे कि ये जो पत्र जारी हुआ है वो बाढ़ पूर्व तैयारियों के बारे में है। इन जिलों में बाढ़ की जो संभावना है वो अधिक रहती है, तो उसके पश्चात जो आकलन है किस प्रकार से लॉस हुआ, क्या नुकसान हुआ, इसकी तैयारियों के बारे में आप लोगों को जानकारी दी जाएगी। सबसे पहले जो जिला प्रोग्राम पदाधिकारी हैं, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी हैं और महिला पर्यवेक्षिका हैं, उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा। उसके बाद आंगनबाड़ी सेविकाओं को इसके बारे में समझाया जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें और क्या-क्या लिखा गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, और जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में आगे। देखिए यहाँ पर लिखा गया है, महाशय उपयुक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के द्वारा कोरोना वायरस संक्रमण एवं बाढ़ के पूर्व तैयारियों से संबंधित प्रबंधन, बाढ़ के दौरान राहत शिविर, त्वरित कार्य तथा बाढ़ के पश्चात icds सेवाओं का क्षति का आकलन के संबंध में पत्र निर्गत किए गए हैं। जैसे कि बाढ़ के पश्चात जो क्षति होगी उसी का यहाँ पे आकलन करना है। वर्तमान में बाढ़ प्रभावित जिलों में बाढ़ आने की संभावना बनी रहती है। इन्हीं के आलोक में उन सभी बाढ़ प्रभावित जिलों के आंगनबाड़ी केंद्रों की स्थिति के पूर्व आकलन, त्वरित राहत कार्य एवं क्षति आकलन कार्य हेतु संबंधित जिलों के बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों एवं महिला पर्यवेक्षिकाओं को प्रशिक्षण की आवश्यकता है।
ताकि परियोजना स्तर पर सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को प्रशिक्षण कराया जा सके। यानी कि पहले इन सभी अधिकारियों की ट्रेनिंग होगी, उसके बाद आंगनबाड़ी सेविकाओं को इसके बारे में ट्रेनिंग दिया जाएगा। संबंधित जिलों के जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी और महिला पर्यवेक्षिकाओं के प्रशिक्षण निर्धारित तिथियों पर यूनिसेफ के तकनीकी सहयोग से प्रशिक्षण तालिका में अंकित लिंक के माध्यम से किया जाना है। सभी जिला स्तरीय, परियोजना स्तरीय एवं महिला पर्यवेक्षिकाओं अपने अपने पदस्थापित कार्यस्थल से प्रशिक्षण से जुड़ेंगे तथा किसी को भी एक साथ समूह में बैठने की आवश्यकता नहीं है। icds निदेशालय बिहार एवं यूनिसेफ के पदाधिकारी के द्वारा प्रशिक्षण संचालित किया जाएगा। जिला प्रोग्राम पदाधिकारी प्रशिक्षण का अनुसरण करेंगे एवं इसका प्रतिवेदन निदेशालय को उपलब्ध कराएंगे। प्रशिक्षण कार्यक्रम एवं प्रशिक्षण लिंक निम्नवत है, जो कि यहाँ पे लिंक दिया गया है। जो भी ये महिला पर्यवेक्षिका, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी जो भी लोग हैं उनको यहाँ पे एक लिंक दिया गया है, जिस लिंक के तहत वो सभी अपने अपने समय अनुसार छः तारीख को और सात तारीख को यहाँ पे इस लिंक के माध्यम से वो ऑनलाइन प्रशिक्षण लेंगे। उसके बाद आंगनबाड़ी सेविकाओं को उसके बारे में जो भी जानकारी मिलेगी वहाँ पे वो लोग उनको समझाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे ये पत्र दिया गया है, जो बाढ़ पूर्व तैयारियाँ हैं उनके बारे में यहाँ पे ये पत्र जारी किया गया था। अतः आप सभी से अनुरोध है कि निर्धारित तिथियों पर संबंधित जिलों के जिला प्रोग्राम पदाधिकारी एवं स्वयं उपस्थित रहते हुए सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों एवं महिला पर्यवेक्षिकाओं को प्रशिक्षण में शामिल होने हेतु निर्देशित करेंगे। साथ ही प्रशिक्षण के पश्चात बाढ़ के पूर्व तैयारियां एवं प्रबंधन हेतु अनुसरण करते हुए प्रतिवेदन निदेशालय को उपलब्ध कराएंगे। तो इस प्रकार से icds विभाग के द्वारा ये पत्र जारी करके बाढ़ पूर्व जो तैयारियां हैं उसके बारे में जानकारी किस प्रकार से लेनी है, इनको ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाएगा। उसके बाद आंगनबाड़ी सेविकाओं को इसके बारे में बताया जाएगा। तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।